हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल @cook with Manvi में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप थंबनेल और टाइटल देखकर ही समझ गए होंगे कि आज हमने ली है lohe ki kadhai. ये कढ़ाई बहुत ही पुरानी है और आज हम इसे साफ़ करने वाले हैं। एटलीस्ट ये कढ़ाई जो है लगभग पंद्रह से बीस साल पुरानी है और ये कढ़ाई है मेरी सासू माँ की। तो उन्होंने इसे ऐसे ही घर के किसी कोने में रख दिया था और ये लगभग पंद्रह बीस साल से तो इस्तेमाल ही नहीं की गई। और मुझे ज़रूरत थी एक lohe ki kadhai की, तो मैंने सोचा कि ख़रीदने से अच्छा है क्यों ना मैं इसे ही नई जैसी कर लूँ। तो फ्रेंड्स, इसे साफ़ करना है तो थोड़ा मुश्किल, लेकिन चलिए करते हैं। ये मैंने यहाँ पर ले लिया है गर्म पानी और पूरी कढ़ाई को हम पहले अच्छे से भिगो लेंगे। तो इससे जो है इसमें जर लगा है थोड़ा फूल जाएगा। और यहाँ पर मैंने लिया है एक चम्मच खाने का सोडा। खाने के सोडे से जो है वो मैल या जड़ अच्छे से फूल जाता है। और इसके बाद यहाँ पर मैंने डाला है जो सिरका होता है, हम लोग घरों में इस्तेमाल करते हैं ना, वो सिरका। और इसके बाद यहाँ पर मैंने इसमें ऐड किया है एक क्लिनिक प्लस शैम्पू। आप शैम्पू की जगह चाहे तो वॉशिंग पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके बाद हम फिर से पूरी कढ़ाई में इसे अच्छे से फैलाएंगे फ्रेंड्स। ये देखिए, यहाँ पर मैं ग्लव्स वगैरह का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ क्योंकि मुझसे ग्लव्स व्लव्स पहन के काम होता नहीं है, तो मैं डायरेक्ट हाथों से ही साफ़ कर रही हूँ। लेकिन अगर आप करें तो ग्लव्स पहन लें। और यहाँ पर फिर मैंने लिया है ये सैंड पेपर। सैंड पेपर से जो जड़ है ना, ये सब अच्छे से निकल जाएगी। ये देखिए फ्रेंड्स, इसे रगड़ना तो पड़ेगा क्योंकि काफ़ी पुरानी कढ़ाई है और पूरा जड़ लगा पड़ा है कढ़ाई में। तो मैं इसे टाइट टाइट रगड़ते हुए, देखिए फ्रेंड्स, आप भी देख रहे होंगे पूरा पानी भी जो है वो लाल होता जा रहा है और ये जड़ जो है छूट रहा है। तो इस तरह से मैं इसे रगड़ती जाऊंगी और धीरे धीरे हमारी कढ़ाई जो है वो साफ होती जाएगी फ्रेंड्स। तो ये देखिए, पानी जो है वो लाल हो चुका है। थोड़ा टाइम तो इसे साफ करने में लगेगा फ्रेंड्स, लेकिन हाँ पूरी साफ हो जाएगी, इस बात की गारंटी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमारी कढ़ाई जो है अंदर से थोड़ी थोड़ी साफ दिखना स्टार्ट हो गई है। जितनी पहले थी उससे तो काफ़ी साफ हो चुकी है पहले से, लेकिन अभी हमें इसे और भी बहुत साफ करना है फ्रेंड्स। तो मैं रगड़ती जा रही हूँ ये।
और ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैंने इसका पानी भी निकाल दिया है, क्योंकि पानी से जो है ना वो इतने अच्छे से साफ़ नहीं हो पा रही थी, पानी बार बार छलक रहा था, तो इसलिए। और अब मैंने इसे धो दिया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब कढ़ाई जो है इतनी साफ़ हो चुकी है लगभग आधी, लेकिन अभी हमें इसे और भी अच्छे से साफ़ करना है। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है स्क्रबर, पानी को मैंने अलग निकाल दिया है। स्क्रबर में मैंने जो बर्तन धोने का साबुन आता है ना वो लगाकर अब मैं इसे और अच्छे से रगड़ती जाऊंगी फ्रेंड्स। जो खाने का सोडा होता है उससे जो मैल है ना वो अच्छे से फूल जाता है, तभी ये कढ़ाई इतनी जल्दी साफ भी हो गई है। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैं इसे लगातार साफ़ करती जा रही हूँ। हमें इसे और भी बहुत अच्छे से साफ़ करना है फ्रेंड्स। काफ़ी पुरानी कढ़ाई थी तो एकदम बिल्कुल नई तो नहीं होगी, लेकिन हाँ काफ़ी हद तक साफ़ हो जाएगी फ्रेंड्स। और इसके बाद जैसे जैसे मैं इसे यूज करूँगी डेली, तो डेली में ये फिर कुछ दिन में बिल्कुल ही साफ़ हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई को खूब अच्छे से रगड़ लिया है और अब हम इसे धोएंगे साफ पानी से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे एक बार धो लिया है और अब मैं इसे दोबारा से धो रही हूँ। तो आप देख सकते हैं कढ़ाई कितने अच्छे से साफ़ हो चुकी है, मतलब यूज के लायक हो चुकी है। अब हम इसका यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए मैंने कढ़ाई को धो लिया है और अब धोने के बाद मैं इसे सुखा लूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने कढ़ाई को सुखा लिया है। तो आप देख सकते हैं खूब अच्छे से कढ़ाई जगमगा रही है, जैसी पहले थी उसकी तुलना में देखिए कितने अच्छे से कढ़ाई साफ हो चुकी है, एकदम बिल्कुल साफ हो चुकी है। अब इसमें सब्जी वगैरह हम या कुछ भी खाने के लिए बना सकते हैं, इस लायक ये हो गई है। और हमें हमारे पैसे भी जो हैं वो बच गए और इस कढ़ाई से ही हमारा काम चल गया। तो फ्रेंड्स, अब मैं इसमें एक और चीज़ ऐड करने वाली हूँ जिससे इसका जर जो है वो काफ़ी साफ़ हो जाएगा और भी, और आगे नया जर भी नहीं लगेगा। तो यहाँ पर मैंने ये डाल लिया है सरसों का तेल। अब मैं इसमें सरसों का तेल अच्छे से लगा दूंगी। सरसों का तेल लगाने के बाद जो है वो कोई भी लोहे का बर्तन हो, अगर आप उसका यूज नहीं कर रहे तो आप उसे रख रहे हैं तो आप उसमें सरसों का तेल लगा सकते हैं। सरसों का तेल लगाने से जर कभी नहीं लगेगा। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Okay friends, thank you and.